Hello students, good afternoon. Today's we going on uh, learn of third chapter Uses Of Plants. Last period explain other things from plants. Okay, other things from from, from plants ये हमने लास्ट पीरियड में देखा है। Then we get rubber, wood, paper and medicines come from plants. मतलब जो रबर जो बनता है वो हमें ट्री से मिलता है। वुड जो होता है, लकड़ी जो होती है, लकड़ी हमें पेड़ से मिलती है। उसके बाद पेपर जो बनता है, ये बुक्स जो प्रिंट हुई है वो बुक्स भी, यानी जो पेपर यूज़ होता है वो पेपर भी हमें प्लांट से मिलता है। और कुछ मेडिसिन्स है कि जो हमें प्लांट से मिलते हैं, जिनका मेडिसिन्स में यूज़ होता है। ओके, जैसे आप देख सकते हो मेडिसिन्स में तुलसी प्लांट है, मिंट है, उसके बाद नीम प्लांट है। ये जो प्लांट्स है ये प्लांट्स मेडिसिन्स में यूज़ किए जाते हैं। तो ये हमने लास्ट पीरियड में देखा है। ओके, उसके पहले हमने ऑयल भी देखा है और स्पाइसेस भी। उसके बाद आज हम स्टार्ट करेंगे today's we have learn green friends. Okay, so we call plants our green friends. Why? क्यों प्लांट्स को हम ग्रीन फ्रेंड्स क्यों कहते हैं? Why? Because they are very useful to us. कि प्लांट्स जो है ये प्लांट्स हमारे बहुत ही यूज़ में होते हैं, बहुत ही यूज़फुल होते हैं, इसलिए हम उनको ग्रीन फ्रेंड्स कहते हैं। ओके, प्लांट्स को हम क्या कहते हैं? Green friends. Okay, we call plants our green friends. Why? Because they are very useful to us. कि ग्रीन जो प्लांट्स है ये प्लांट्स हमारे बहुत ही यूजफुल होते हैं, हमारे यूज में आते हैं, इसलिए हम इनको ग्रीन फ्रेंड्स कहते हैं। जैसे आपके फ्रेंड्स होते हैं उसी तरीके से प्लांट्स भी हमारे फ्रेंड्स हैं। क्यों है? क्योंकि ये हमारे बहुत ही यूज़फुल है। हम इनका क्या क्या यूज़ कर रहे हैं? So plants give us food, मतलब प्लांट हमें क्या दे रहे हैं? फूड। जो सबसे पहले पॉइंट हमने देखा था फूड। ओके, मतलब plant give us food, then plant give us medicine, plant give us medicine. Okay, then plant give us clothes, मतलब प्लांट से हमें क्लॉथ भी मिलता है। ओके, जो हमारे कपड़े बनते हैं तो ये जैसे कॉटन होता है, कपास होता है, कपास से कपड़े बनाए जाते हैं, मतलब क्लॉथ्स जो होता है, क्लॉथ्स हमें प्लांट से मिलता है। So plant give us clothes, then plant give us wood. Last period में हमने देखा है कि प्लांट से हमें वुड मिला है, लकड़ी मिलती है, जिसका हम फर्नीचर में यूज़ करते हैं। फर्नीचर बनाने के लिए हम वुड का यूज़ करते हैं।
Then oil, हमने देखा है oil, seeds of some plants are use to make oil. Oil कैसे बनता है कि कुछ प्लांट्स के जो सीड्स होते हैं इनका यूज़ करके हम ऑयल बनाते हैं। ओके, एग्जाम्पल के तौर पे अगर हम देखें तो मस्टर्ड है मतलब राई, उसके बाद ग्राउंड नट, ओके मतलब, अ, मू-, मूंगफली जो होती है वो, एंड सनफ्लावर एंड राइस, कि ये जो होते हैं सनफ्लावर है, राइस है, मस्टर्ड है, ग्राउंड नट है, जिनका ऑयल में यूज़ किया जाता है, इनके सीड्स का यूज़ ऑयल बनाने के लिए किया जाता है। Okay, then paper and many other things, जैसे पे-, मैंने बत-, बताया था कि पेपर बनाने के लिए भी हम प्लांट्स का यूज़ करते हैं। ओके, मतलब बुक्स प्रिंट हुई है तो ये पेज जो है इस पन्ने के लिए प्लांट्स का यूज़ किया गया है। Okay, plant give food to many animals, plants give food to many animals, मतलब, अ, बहुत से ऐसे जानवरों के लिए प्लांट्स जो होते हैं वो खाना प्रोवाइड करते हैं, फूड प्रोवाइड करते हैं। Okay, plants give food to many animals, ऐसे बहुत से जानवर हैं कि जिनके लिए प्लांट्स फूड प्रोवाइड करता है, उन्हें खाना देते हैं, क्योंकि प्लांट्स जो होते हैं ये plants make own food, plants जो होते हैं ये प्लांट्स अपना खाना खुद बनाते हैं और उसी खाने को हम खाते हैं। ओके, जैसे हमने देखा था कि, अ, स्पिनच है, पालक, तो पालक ने अपने लिए खाना बनाया लेकिन उस पालक को हम खा गए। Okay, so plant give food to many animals. Plants keep the air fresh, मतलब प्लांट्स क्या करते हैं, प्लांट्स एयर को फ्रेश करते हैं। ओके, मतलब हमारे सराउंडिंग्स में, अ, मोस्टली प्ला-, अ, मैक्सिमम प्लांट्स होने चाहिए कि जिससे क्या होगा कि एयर फ्रेश होगी, हमें सांस लेने में दिक्कत नहीं होगी, और जो हमें ऑक्सीजन प्रोवाइड करते हैं, मतलब प्लांट्स हमें ऑक्सीजन प्रोवाइड करते हैं तो ये ऑक्सीजन फ्रेश होगा। Okay, so plants keep the air fresh and clean, मतलब फ्रेश एंड क्लीन एयर हमें यहाँ पे मिलती है प्लांट से। अगर प्लांट मैक्सिमम है तो एयर फ्रेश एंड क्लीन रहेगी। Okay, they make our surroundings beautiful, मतलब अपने सराउंडिंग्स को, अपने वातावरण को सुंदर बनाने के लिए प्लांट्स की ज़रूरत होती है, इसलिए मैक्सिमम प्लांट्स लगाने चाहिए। ओके, मतलब हर एक ने एक प्लांट्स अगर लगाया और उसकी देखभाल की तो हमारा जो सराउंडिंग्स है, हमारा जो वातावरण है, ये वातावरण बहुत ही सुंदर होगा। ओके, हम देख रहे हैं यहाँ पे green friends. Okay, I repeat again, so we call plants our green friends. Plants को हम Green Friends कहते हैं। क्यों कहते हैं? Because they are very useful to us, कि ये हमारे बहुत ही यूजफुल होते हैं, इसलिए हम प्लांट्स को Green Friends कहते हैं। ओके, इसलिए हम प्लांट्स को क्या कहते हैं? Green Friends.
Then plants give us food. Plant give us food. So like that, plant give us food. We get food from different parts of plants. Okay, like that plants give us fruits, vegetables, cereals and pulses. Okay, then we also get tea, coffee, spices, sugar and oil from them. तो फ्रूट्स हमने देखे हैं। The fruits we eat come from plants. कि जिस फ्रूट्स को हम खाते हैं वो हमें प्लांट से मिलता है, like that apple, okay, cherries, उसके बाद नाशपाती, बनाना, जामुन, ये सभी क्या होता है, ये हमें प्लांट से मिलता है। Okay, then also we also get nuts from plants. They are dry, dry fruits with a very hard shell. मतलब नट्स जो होते हैं, ड्राई फ्रूट्स जो होते हैं, लाइक that काजू है, बादाम है, तो ये सभी हमें प्लांट से मिलते हैं और इनकी जो ऊपर की परत जो होती है वो हार्ड शेल से बनी होती है। ओके, उसके बाद वेजिटेबल्स हमने देखे हैं। We get vegetables from different parts of plants. Then we can eat, so we eat root, stems and leaves of plants. ये हम uh, कुछ प्लांट्स के रूट्स खाते हैं, कुछ प्लांट्स के स्टेम्स खाते हैं और कुछ प्लांट्स के लीव्स खाते हैं। ओके, जैसे अगर हम देखें तो रूट में क्या आते हैं, तो आपके कैरेट है, उसके बाद टर्निप है जिसको शलगम कहा जाता है, रेडिश है, बीट रूट है, ये सभी रूट के एग्जाम्पल्स है। ओके, उसके बाद जिस प्लांट्स के हम स्टेम खाते हैं वो है पोटैटो, जिंजर, ओके, जिसके हम स्टीम खाते हैं। उसके बाद लीव्स अगर देखें, किसी प्लांट्स के जो लीव्स होते हैं वो हम खाते हैं, तो स्पिनच है, कैबेज है। ओके, उसके बाद कोरिएंडर है जिसके पत्ते हम खाते हैं। उसके बाद फ्लावर्स है, कुछ प्लांट्स के जो फ्लावर्स है वो हम खाते हैं, जैसे ब्रोकली है, कॉलीफ्लावर है। ओके, ये फ्लावर है, ध्यान में रखना, ये फ्लावर है उस प्लांट्स का, इस प्ला, उस प्लांट्स के फ्लावर को हम खाते हैं। उसके बाद फ्रूट्स अगर हम देखें तो फ्रूट्स में टोमेटो है, ब्रिंजल है, तो इसको हम खाते हैं। ये क्या है, ये उस प्लांट का फ्रूट है, क्योंकि जो प्लांट होता है उसके बाद फ्लावर आता है और फ्लावर के बाद ब्रिंजल बनता है वहाँ पे। ओके, फ्लावर कैसे, फ्लावर से फ्रूट कैसे बनता है ये मैंने आपको बताया था। Then seeds, seeds में देखो कि मेज़ है, मतलब मक्का हम खाते हैं। उसके बाद पीस प्लांट है, ओके, मटर जो होता है उसको हम खाते हैं, ये सीड्स है। उसके बाद हमने देखा था cereals and pulses. Okay, some cereals and pulses are called together food grains. ये सभी क्या है, फूड ग्रेन्स है। मतलब सीरियल्स में हमने देखा wheat, rice and maize, these are the main food. Okay, ये क्या है, मेन फूड है। और उसके बाद पल्सेस में हमने देखा है कि gram, beans, kidney beans and lentils. Okay, ये सभी हमने देखे हैं और इनके बारे में मैंने आपको इन्फॉर्मेशन भी दी है। ओके, उसके बाद देखा है हमने coffee, tea, cocoa and sugar. Okay, all, all the coffee, tea, cocoa and sugar, all the come from, come from plants. ये सभी हमें क्या मिलते हैं? प्लांट्स से मिलते हैं, जिसको हमने, अ, tea and coffee are beverages, मतलब ये क्या है? ये पेय है। Okay, then cocoa is to use to make chocolates. Cocoa का आप यूज होता है चॉकलेट बनाते वक्त, कोकोआ यूज होता है जिसको हम मजे से खाते हैं। Okay, and sugar is made of, made from sugar cane. Sugar किससे बनती है? शुगर केन से बनती है। ओके, मतलब गन्ना जो होता है गन्ने से शुगर बनती है। उसके बाद स्पाइसेस हमने देखे हैं। We get spices come, uh, come from plants. They added taste, colour and flavour to food. मतलब अपने खाने को टेस्टी बनाने के लिए, उसको कलरफुल और फ्लेवर देने के लिए हम स्पाइसेस का यूज़ करते हैं। Okay, so we added spices to our food to give it colour, smell and taste. Colour, smell and taste देने के लिए हम स्पाइसेस का यूज़ करते हैं। तो so, uh, some common spices are mustard, mustard seeds मतलब राई, क्यूमिन सीड्स जीरा, कार्डमम इलायची एंड रेड चिलीज। ओके, लाल मिर्च जो होती है वो। उसके बाद ऑयल हमने देखा है। Oil, uh, seeds of some plants are use to make oil. Okay, ये हमने एक्सप्लेन किया, इसके पहले भी बताया है। अदर थिंग्स फ्रॉम प्लांट्स हो गया है, और उसके बाद Green Friends भी मैंने अभी आपको बताया। Okay, we call plants our green friends. Plants जो होते हैं ये हमारे Green Friends होते हैं, जिसका मतलब प्लांट हमें क्या क्या दे रहे हैं? So food, medicine, clothes, wood, oil, paper and many other things like that, wood, rubber, then also. Then plants give food to many animals and plants keep the air fresh and clean. Then make our surroundings beautiful. मतलब अपने वातावरण को सुंदर बनाने के लिए, अपने सराउंडिंग्स को सुंदर बनाने के लिए हमें प्लांट्स की ज़रूरत होती है। मैक्सिमम प्लांट्स अगर होते हैं तो मैक्सिमम प्लांट्स होने के बाद क्या होता है कि हमारी जो एयर है वो फ्रेश एंड क्लीन होती है। अगर एयर फ्रेश एंड क्लीन है तो हमें ऑक्स-, ऑक्सीजन, अ, सही तरीके से मिलता है और हमें सांस लेने में दिक्कत नहीं होती है, जिससे हमें बीमारियां कम होगी। ओके, इसलिए हम प्लांट्स को Green Friends कहते हैं। तो यहाँ पे आपका चैप्टर भी एंड हो गया है। एक्सरसाइज हम नेक्स्ट पीरियड में देखेंगे। आज के लिए इतना ही। ओके, मिलते हैं नेक्स्ट पीरियड में। Okay, good bye, take care.